इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आप चाहते हैं कि जब आप अपने लैप्टॉप का धगकन बंद करें तो आपका लैप्टॉप हाइबर नेशन मोड में चला जाए तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ अगर अभी मैं अपने लैप्टॉप का लिड बंद कर रहा हूँ तो मेरा लैप्टॉप कुछ भी नहीं होगा मैंने इसे बंद करके दोबारा से अन करा तो मेरा लैप्टॉप को कुछ भी नहीं होगा अगर आप चाहते हैं कि जब आप अपने लैप्टॉप का धकन बंद कर करना है उसके बाद आपको system पर click करना है फिर आपको power and slip पर click करना है फिर आपको additional power settings इस पर click करना है उसके बाद आपको choose what closing the lid does इस पर click करना है और फिर यहाँ पर आपको दूसरे number पर दिखेंगा वहना है close the lid तो do nothing select है आपको इस drop down पर click करना है और यहाँ से hibernate select कर लेना है और फिर नीचे आपके save changes पर click कर लेना है अब मैं इसे close कर लेता हूँ और अब मैं अपने laptop का डखकन लगाता हूँ तो मेरा laptop hibernation mode में चला गया होगा आप देख सकते हैं laptop बन हो गया यारी hibernation mode में चला गया मैं इसे on करता हूँ laptop on होने के बाद जो file folder programs open थे वो open ही रहेंगे यानि laptop जैसा का वैसा ही रहेंगा जिस condition में हमारा laptop बंद हुआ था on करने के बाद हमको वैसा ही condition में हमारा laptop मिलेंगा तो जो कुछ भी on था वो सब कुछ on ही है जैसा का वैसा आप देख सकते हैं झाल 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 झाल